जी हाँ, नमस्कार मित्रों। तो upsc की तैयारी करने वाले सभी सीरियस प्लेयर्स को तो वैसे पता ही होगा कि गरीबी के क्या प्रकार होते हैं, एब्सोल्यूट और रिलेटिव, ये तो हमने पढ़े थे। लेकिन अभी उत्तर प्रदेश की जो एग्जाम हुई स्टेट सर्विस एग्जाम, उसमें एक उन्होंने एक और चीज़ पूछी, Subjective Poverty, जिसके बारे में बुक्स में ज़्यादा जिक्र नहीं है। तो एक बार जल्दी से तीनों टाइप के रिवीजन कर लेते हैं। Alright, so first of all we learn about the poverty type, sub topic absolute poverty line या निरपेक्ष। जैसे World bank ने एक लाइन बना दी है, वो लाइन है कि टू पॉइंट फिफ्टीन डॉलर्स। तो यानी अगर आप दिन में टू पॉइंट फिफ्टीन डॉलर या उससे ज़्यादा में अपना जीवन निर्वाह करते हैं, you are living your life daily on two point fifteen dollars और मोर, तो फिर आप गरीब नहीं हैं। इसका मतलब ये भी हुआ कि जो अगर कोई गरीब किसान है वो कहे कि मैं डेली टू पॉइंट फिफ्टीन डॉलर से कम पैसों में जीवन निर्वाह करता हूँ, तो यानी कि वो बिलो पॉवर्टी लाइन है, वो गरीबी रेखा के नीचे as per the World Bank definition. Bharat के अंदर भी एक सुरेश तेंदुलकर कमेटी बनी थी, उन्होंने भी कुछ ऐसा अपना बनवाया था कि अगर आप शहरों में रहते हैं और हर महीने हज़ार रुपये भी खर्च नहीं कर पाते तो आप बिलो पॉवर्टी लाइन है, आप गरीबी रेखा के नीचे। ठीक है, तो हमने पॉवर्टी टाइप में पहला समझ लिया Absolute Poverty Line क्या है। अभी दूसरा समझते हैं रिलेटिव यानी कि सापेक्ष पॉवर्टी लाइन क्या है। ऑब्जर्व दिस फैमिली, ये क्या कह रहे हैं कि हाँ हम दिन में टू पॉइंट फिफ्टीन डॉलर से तो ज़्यादा पे ही जीते हैं, तो World bank की डेफिनेशन के हिसाब से तो ये लोग गरीब नहीं है, पर आप अगर ध्यान से देखो तो फाइनेंशियली कुछ ज़्यादा सुखी भी नहीं लग रहे हैं, हमारी मालिया हालत बहुत अच्छी भी नहीं है। तो आप इसको कैसे, मतलब ये ऐसी बात है कि बीपीएल तो आपने ढूंढ लिए कि एकदम गरीब है, लेकिन अब जो अबोव पॉवर्टी लाइन होंगे उसमें भी ये सब लोअर मिडिल क्लास जैसे लोग होंगे, तो उनको कैसे आप मेजर करेंगे? तो उसके वास्ते जैसे ब्रिटेन के अंदर सिस्टम है Relative Poverty Line की, वो ऐसा कि जितनी भी फैमिलीज हैं आप उसको एक लाइन में खड़ा कर दो उनकी income के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब आमदनी के हिसाब से जो गरीब है नीचे वो उसके थोड़ा ऊपर ऊपर ऐसे आप लाइन बनाओ, और फिर आप निकालो मीडियन। मीडियन का मतलब क्या होता है, सपोज अपने पास एक दो तीन चार और पाँच है, तो जो बीच में है उसको हम क्या कहेंगे, मीडियन। तो अगर ये ग्यारह लोग हैं तो बीच में जो आएगा पाँचवें नंबर का या छठे नंबर का, छठे नंबर का, उसको आप क्या बोलोगे, मीडियन है। अब ये मीडियन से भी, ये मीडियन जो फैमिली है उसकी भी जो income है उससे भी आपकी income अगर सिक्सटी परसेंट से कम है तो फिर माना जाएगा कि you are a relatively poor person, आप सापेक्ष रूप से आपके देश के बाकी परिवारों के मुकाबले आप गरीब हैं। तो एब्सोल्यूट डन, रिलेटिव यानी सापेक्ष डन। तीसरा है सब्जेक्टिव यानी व्यक्तिपरक, कि वो एक एक व्यक्ति की अपनी सोच पे निर्भर करता है। Harshvardhan Kapoor जो Anil Kapoor का बेटा है वो क्या बोल रहा है कि मैं तो गरीब हूँ इसलिए मुझे सेकंड हैंड Lamborghini खरीदनी पड़ेगी क्योंकि फर्स्ट हैंड खरीदने का पैसा नहीं, इसलिए मैं गरीब हूँ। तो मतलब जब व्यक्ति स्वमूल्यांकन से ही दूसरों को खुद से गरीब माने, person feels that he is poor on his own self assessment, तो वो हुआ Subjective Poverty.
अब इधर से ये यूपी एग्जाम के अंदर जो उत्तर प्रदेश की एग्जाम में पूछा गया कि इनमें से कौन से गरीबी के प्रकार हैं, which of the following are the types of poverty. Absolute poverty correct है World Bank की डेफिनेशन। Relative poverty वो ब्रिटेन के एग्जाम्पल से हमने देखा, median income निकालो। Subjective poverty Harshvardhan Kapoor का देखा। फंक्शनल पॉवर्टी ऐसा तो कुछ है नहीं, मतलब नेट पे सर्च करो तो कुछ मिलता नहीं, या फिर ज़बरदस्ती से किसी ने रिसर्च पेपर लिखा होता है ऐसा एक आध ही मिलता है। और सारे ऑप्शन है उसमें आप देखो वन टू थ्री फोर का तो ऑप्शन है नहीं, तो फिर जो बचा वो क्या, वो जवाब होना चाहिए तो डी क्या है, one two and three only are correct. So that is the answer, let's crack it.